दोस्तों, मेरी बताई हुई ये आदतें रोज़ाना ज़िंदगी में शामिल कर लीजिए। एक महीने में आपका पाँच से सात किलो वज़न कम हो जाएगा। देखिए, हम लोग जब वज़न कम करना चाहते हैं तो हम सिर्फ दो चीज़ों पर फोकस करते हैं, एक अपनी डाइट पे और दूसरा एक्सरसाइज पे। लेकिन कुछ ऐसी आदतें होती हैं जो बहुत छोटी होती हैं, जिनका रोल हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़ा होता है, जो हमें अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में शामिल करना है, जिससे कि हमारा वज़न बहुत जल्दी कम हो पाएगा। ठीक है, तो चलिए उन्हीं चीज़ों को शेयर कर लेते हैं। मैं आपको बताती हूँ, तो ध्यान से सुनने के बाद फॉलो जरूर करिएगा। और आज का मेरा ये वीडियो हर उम्र के व्यक्ति के लिए है जो उसको फॉलो करके अपने आप को फिट और मेंटेन रख सकता है और बहुत सारी बीमारियों से दूर रह सकता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सबसे पहले अच्छी आदत है जो हमें उठना है अपने रूटीन टाइमिंग से आधा घंटा पहले। जो भी टाइमिंग आज तक आप उठते आए हैं, जब मान लीजिए आप छः बजे उठते हैं या सात बजे उठते हैं, तो उससे आधे घंटा पहले का आपने अलार्म लगाना है और अलार्म को आपने बार बार बंद नहीं करना बजने पर, बल्कि उसको बंद कर कर उठ जाना है। ठीक है, उसके बाद हमें करना है हल्का फुल्का व्यायाम या प्राणायाम। अगर हम सुबह एक्सरसाइज करते हैं या प्राणायाम करते हैं तो उससे हमारी जिंदगी भर बीमारियां कभी नहीं घेर पाती, हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, हमारा वजन कम होता है। आप चाहे तो हल्की फुल्की स्ट्रेचिंग कर सकते हैं या फिर आप किसी दिन एक दिन डिवाइड कर सकते हैं कि आज आपने पेट की एक्सरसाइज कर ली, कल आपने लेग्स की कर ली, उसके बाद आपने आर्म्स की कर ली, फिर नेक्स्ट डे आपने ओवरऑल बॉडी का वर्कआउट कर लिया, फिर उसके अगले दिन आपने कपालभाति कर ली, अनुलोम विलोम कर लिया। ऐसे बहुत सारी चीजें आप डे बाय डे अपने रूटीन में शामिल करें। सुबह उठते ही वर्कआउट करें या योग करें। और मेरे चैनल पर बहुत सारी योग और एक्सरसाइज की वीडियो है जिन्हें आप फॉलो करके अपनी बॉडी को मेंटेन रख सकते हैं। तो इसके लिए आपको स्पेशली टाइम नहीं निकालना पड़ेगा। जो आप लोग कहते हैं ना कि मेरे को टाइम नहीं, मैं उठी, मेरे को स्कूल जाना था या बच्चों को भेजना था या जो भी रीजन, आपके बहुत सारे एक्सक्यूजेस होते हैं, तो वो आधा घंटा आपका पहले स्टार्ट हो जाएगा डे, तो आपका पूरा दिन अच्छा जाएगा। वर्कआउट करने से बेनिफिट क्या होता है, आप बीमारियों से तो दूर रहते ही हैं, इसके साथ साथ आप पूरा दिन बहुत एनर्जेटिक फील करते हैं, बहुत एक्टिव फील करते हैं। ठीक है, अब बारी आती है हमारी दूसरी आदत की जो आपने अपने रोजाना जिंदगी में शामिल करनी है। सुबह उठते ही कितनी भी जल्दी हो आप, आपको गर्म पानी पीना है, कम से कम तीन से चार ग्लास। अगर तीन से चार ग्लास नहीं पी पा रहे तो दो से तीन ग्लास से कम पानी आपको नहीं पीना। हो सके तो पानी में नमक डाल लीजिए जिससे कि आपको, और वॉमिट करने का ट्राई करिए। जितना ज्यादा पानी आप पियेंगे और वॉमिट कर देंगे पंद्रह दिन में अगर इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो आपकी जितनी भी अंदर की गंदगी होगी वो बॉडी आपकी बिल्कुल साफ हो जाएगी। और रोजाना आपने दो से तीन ग्लास गर्म पानी का सेवन जरूर करना है जिससे आप अच्छे से फ्रेश हो पाएंगे और आपकी बॉडी अंदर से साफ हो जाएगी, क्लींस हो जाएगी, जो आपके एक्स्ट्रा फैट को खत्म करेगी। अब मॉर्निंग ड्रिंक में आपको दो रेमेडियां बता देती हूँ जो आप weight loss के लिए ले सकते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर विंटर्स चल रहे हैं तो आप एक इंच अदरक को लेकर उसको कद्दूकस करके पानी में उबाल लीजिए, दो ग्लास पानी डालिए।
एक गिलास रह जाए तब गैस बंद करके उसको छन्नी की मदद से छान लीजिए और उसमें थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी हींग पाउडर आप उसमें मिला लीजिए चुटकी भर, उसको मिक्स करके पीजिए। ठीक है, फ्लेवर के लिए आप नींबू भी ऐड कर सकते हैं, अगर नींबू आपको सूट नहीं करता तो अवॉइड कर सकते हैं। ये पीने से आपके शरीर में जितना भी एक्स्ट्रा फैट है वो एकदम से रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा और आपको उसके बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन आपने अदरक वाली चाय रोजाना सुबह पीनी है और इसके एक घंटे बाद ही आपको कुछ खाना या पीना है। अदरक वाली चाय बिल्कुल चाय की तरह गर्म होनी चाहिए, सिप सिप करके आपको आराम से पीना है। दूसरी रेमेडी है गर्मियों के लिए। अगर आप गर्मी के टाइम पे अपना weight loss करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको रात को एक चम्मच जीरा और वन फोर्थ स्पून अजवाइन को पानी में भिगो के रख देना है। एक गिलास पानी में भिगो दीजिए, सुबह उसको बॉईल कर लीजिए। जब वो उबल कर थोड़ा सा कम हो जाए, जब उसका असर पूरे इंग्रेडिएंट का पानी में आ जाए तो गैस बंद करके उसको कांच के ग्लास में छान लीजिए। ठीक है, कोई भी रेमेडी जब आप पीते हैं हमेशा कांच के ग्लास में पिया करें, तभी उसका ज़्यादा इफेक्ट होता है, क्योंकि बाकी बर्तन से कोई रिएक्शंस भी हो सकते हैं, हमें पीने से साइड इफेक्ट हो सकता है। तो इसको आपने सेवन करना है रोजाना एक महीना लगातार, तो इससे आपको अनगिनत फायदे होंगे। जीरे में आयरन बहुत ज्यादा होता है जो हीमोग्लोबिन की कमी को आपके शरीर में दूर करता है, आपकी एजिंग से आपके शरीर को बचाता है, आपकी स्किन ज्यादा पहले से ग्लोइंग हो जाएगी। अब बारी आती है हमारी थर्ड मॉर्निंग हैबिट की, जो हमें अपने डेली रूटीन में शामिल करना है। हमें खाना खाने के इमीडिएटली बाद बिस्तर पे नहीं लेट जाना है। बिस्तर पे लेटने की बजाय हमें अपनी जगह पर बैठे बैठे वज्र आसन को फॉलो करना है। वज्र आसन कैसे करना है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं। आपको वज्रासन में एक मिनट से लेकर पंद्रह मिनट या आधे घंटे तक बैठना ही बैठना है। स्टार्टिंग में आपकी जो टांगे हैं वो सुन होना स्टार्ट हो जाएंगी, लेकिन बाद में आप अपने हाथों से उसको दबा लीजिएगा। वज्रासन का क्या फायदा है वो जान लीजिए। वज्रासन में बैठने से हमारे जो खून का फ्लो होता है, ब्लड फ्लो होता है, वो ऊपर की तरफ रहता है और निचले हिस्से में बंद हो जाता है। तो पेट की तरफ रहने से हमारी पाचन क्रिया बहुत तेजी से बढ़ती है, फास्ट हो जाती है, जिससे हमें खाना बहुत अच्छे से पच जाता है, जो हमारे शरीर में चर्बी के रूप में ना बढ़कर बल्कि एनर्जी के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। अब बारी आती है फोर्थ हैबिट की, जो हमें अपनी डेली रूटीन में शामिल करनी है। अगर आपने सुबह आसन भी कर लिया, योग भी कर लिया, वज्रासन में बैठ गए, तो कोशिश करें कि पूरा दिन में आधे से पौना घंटा जरूर चलें, पैंतालीस मिनट की वॉक जरूर करें। अगर आपसे बहुत तेज तेज भागा नहीं जाता, आपके जोड़ों में दर्द है तो कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से वॉक कर सकते हैं, नहीं तो थोड़ा सा ब्रिस्क वॉक करें, हल्का सा भाग कर करें। इसके लिए आप टाइमिंग कैसे निकाल सकते हैं, जैसे अगर आपको रोजाना की सब्जी, पूरे हफ्ते की सब्जी आप एक दिन लाकर रख देते हैं तो ऐसा मत करें, रोजाना की सब्जी रोज लेकर आएं, जिससे कि आप मार्केट जाएंगे आपका पैदल चलना होगा। दूसरी चीज, अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो अपने घर से कम से कम एक किलोमीटर दूरी पर पहले ही या कैब से, ऑटो से उतर जाएं या बस से उतर जाएं और एक किलोमीटर डेली पैदल चलकर अपने घर जाएं। ठीक है, अगर आपके घर पे सीढ़ियां हैं तो कम से कम बीस बार अपनी सीढ़ियों पर चलें और उतरें। इसके साथ साथ आप जब अगर कोई मशीन का या किचन का काम कर रहे हैं तो उठक बैठक यानी दंड बैठक जरूर लगाएं। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो उससे आपकी बॉडी ज्यादा एक्टिव रहेगी। हो सके तो रात को सोने से पैंतालीस मिनट पहले वॉक जरूर करें, जो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी, जो आपकी बॉडी में कभी भी फैट को चढ़ने नहीं देगी और जो जमा फैट है उसको बहुत अच्छे तरीके से पिघलाने का काम करेगी। अब बारी आती है टिप नंबर फाइव की जो आपको अपने डेली रूटीन में शामिल करना है वो है पानी पीने का सही समय। आपको खाने के बीच में पानी नहीं पीना और खाना खाने से एक घंटा पहले और खाना खाने के डेढ़ घंटा बाद ही आपको पानी पीना है। इन बिटवीन अगर आप पानी पीते हैं तो इससे आपके पेट की अग्नि शांत हो जाती है। जो आप खाते हैं वो आपके फैट में कन्वर्ट होता है, एनर्जी में कन्वर्ट नहीं हो पाता है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट हैबिट्स जो आपको अपने डेली रूटीन में शामिल करनी है। और इसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट बात, आपको अपने फूड में से यानी junk food, fried food avoid करना है, ज़्यादा चीनी का इस्तेमाल बंद करना है। हो सके तो डेली की एक चम्मच चीनी भी इस्तेमाल ना करें। चाय, दूध, कॉफी फीकी पिएं। ग्रीन टी का इस्तेमाल जरूर करें जो आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करती है। और जो मैंने आपको मॉर्निंग रेमेडीज बताई हैं ये भी आपके पूरे डाइजेशन को और मेटाबॉलिज्म को फास्ट करेंगी, बहुत अच्छे तरीके से आपके जमा हुआ चर्बी को पिघलाएंगी। तो प्लीज आज से मेरी इन आदतों को जरूर अपनी जिंदगी में शामिल करें और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि एक महीने के अंदर आपका पाँच से सात किलो वजन कम होगा ही होगा। कौन मेरे इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर रहा है कमेंट करें और रिजल्ट आने के बाद जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care and stay healthy. Love you all.